दोस्तों, मेरे पास ऐसे बहुत से रोगी आते हैं जो कहते हैं कि हमें बहुमूत्रता की समस्या है, हमें थोड़े समय के पश्चात बार-बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी समस्या के बारे में विस्तार के साथ जानने का प्रयास करेंगे, पता लगाएंगे कि आखिर इस समस्या के पीछे कारण क्या कुछ हो सकते हैं और इसका इलाज किस प्रकार संभव है, इससे छुटकारा किस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुमूत्रता अर्थात Polyuria एक ऐसी अवस्था जिसमें हमारा शरीर बहुत अधिक मात्रा में मूत्र का उत्पादन और उत्सर्जन करना प्रारंभ कर देता है। ऐसी अवस्था में या तो बार-बार पेशाब लगने की समस्या रोगी बताता है या फिर बहुत अधिक मात्रा में एक बार में पेशाब उसे करने की समस्या अनुभव होती है। आयुर्वेद में आचार्य सुश्रुत ने इसे सोम रोग के नाम से उच्चारित किया है। चलिए सबसे पहले इस समस्या के पीछे मौजूद कारणों के विषय में जान लेते हैं, क्योंकि कारणों का पता लगाए बिना किसी भी रोग का संपूर्ण समाधान कभी संभव हो ही नहीं सकता। तो बहुमूत्रता की जब बात आती है तो सबसे पहला विचार जो मन में आता है किसी भी चिकित्सक के, वो है मधुमेह की समस्या अर्थात डायबिटीज़। तो ऐसे में बहुमूत्रता से परेशान रोगी को सर्वप्रथम अपने रक्त में शर्करा के स्तर को अवश्य जांच लेना चाहिए। इसके अलावा यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन अर्थात पेशाब के रास्ते में होने वाला इन्फेक्शन, प्रोस्टेट अर्थात गदूद का बढ़ जाना या वहाँ का इन्फेक्शन हो जाना, उसमें सूजन आ जाना, इसके अलावा किडनी से संबंधित समस्याएं और लीवर से संबंधित समस्याएं भी इस रोग के पीछे कारण हो सकती है। परंतु इन सब के अलावा बहुत सी दवाइयों के प्रभाव के चलते, चाहे वो अंग्रेजी हो आयुर्वेदिक हो, उनके चलते भी, और घबराहट बेचैनी की स्थिति में या फिर किसी प्रकार के मादक पदार्थ का प्रयोग करने के चलते भी आमतौर पर बहुमूत्रता की शिकायत देखी जाती है। इन सब के अलावा इस रोग से पीड़ित रोगी को न केवल बार-बार अधिक मात्रा में पेशाब उत्सर्जन की समस्या अनुभव होती है, बल्कि उसे प्यास भी अधिक लगना प्रारंभ हो जाती है। परंतु इतना अधिक पानी पीने के पश्चात भी जब रोगी को जांचा जाता है तो डिहाइड्रेशन अर्थात निर्जलीकरण की अवस्था रोगी में अनुभव होती है। रोगी दिन प्रतिदिन कमज़ोर होता हुआ दिखाई देता है, घबराहट, बेचैनी और कई बार बेहोशी जैसी स्थिति का उसे सामना करना पड़ता है।
चलिए अब जानते हैं कि आखिर इस समस्या से किस प्रकार छुटकारा प्राप्त किया जाए, इसे दूर किस प्रकार किया जाए, इसे ठीक किस प्रकार किया जाए। जैसा मैं आपको हर बार कहता हूं कि किसी भी रोग से मुक्ति प्राप्त करने का जो प्रथम चरण होता है, प्रथम कदम होता है, वो है निदान परिवर्जन, अर्थात रोग के कारण से मुक्ति प्राप्त करना। तत्पश्चात कारण के अनुरूप अन्य औषधियों का प्रयोग करने के साथ-साथ इस रोग में आंवला, नींबू और केला, इन तीनों का सेवन बहुत ही लाभदायक परिणाम दिखाने वाला होता है। वहीं बात करें औषधियों की तो बसंत कुसुमाकर रस, सोमनाथ रस, बहुमूत्रांतक रस और शिलाजीत आदि बहुत सी औषधियाँ हैं जिनके प्रयोग से किसी भी कारण के चलते उत्पन्न बहुमूत्रता की समस्या में काफ़ी लाभदायक परिणाम दिखाई देता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।